दर्शकों नमस्कार। कोरोना कार्यकाल किसी को पता नहीं है। कोरोना का वो कार्यकाल था जहां पे कई लोगों की मौत हुई है। कोरोना के बढ़ते संक्रमण को रोकने के लिए कई प्रयास किए गए, बावजूद उसके लोग मरते रहे और कोरोना वॉरियर्स लड़ते रहे। हर किसी की जान बचाने में जुटे थे, चाहे मनपा के अधिकारी हो, कर्मचारी हो या बाकी स्वयंसेवी संस्था के या सरकारी नीम सरकारी कर्मचारी क्यों न हो, वे हमेशा फ्रंटलाइन पे आकर एक योद्धा जैसे उन्होंने काम किया और कई लोगों को कोरोना के मौत से उन्होंने बाहर निकाला। बावजूद उसके उसी कोरोना कार्यकाल में उन्हें भी संक्रमण हुआ कामकाज करते करते और कई मनपा के जो कर्मचारी हैं उनकी डेथ हुई। उनकी डेथ होते ही सरकारी योजना लागू भी की गई है। केंद्र सरकार ने एक कहा, एक बात कही थी कि जो भी व्यक्ति की मौत कोरोना के संक्रमण से होती है, वो कर्मचारी जो दिन रात कोरोना के संक्रमण से लड़ लड़ रहा है, लोगों की जानें बचा रहा है, उनके कामकाज कर रहा है, जैसे कि फिर घाट के अंदर जो मरे हुए उनकी चिता जलाना, उनको लाना ले जाना, ये जो कामकाज थे, या किसी के और भी उनकी जो समस्या थी, उनको जो काम, एक जो योद्धा थे उनकी जब डेथ हो जाती तो उनको 50 लाख रुपए का सानुग्रह बीमा जो जिसे कहते हैं वो बीमा देने का एक योजना बनाई गई थी, उस प्रकार का एक ऐलान किया था। बावजूद उसके न कोई 50 लाख का सानुग्रह जैसा बीमा मिला, न कोई फैसिलिटीज मिली। इसी बात को लेकर आज महाराष्ट्र प्रदेश युवक कांग्रेस के अध्यक्ष कुणाल राउत उन्होंने एक पत्र परिषद का आयोजन किया और इन तमाम बातों को उजागर करते हुए केंद्र सरकार को आड़े हाथों लिया। आइए देखते हैं। दर्शकों नमस्कार, इस समय में बीसीएन की टीम पत्रकार भवन में है और हम आपको बता दें कि इस समय महाराष्ट्र प्रदेश युवक कांग्रेस के अध्यक्ष कुणाल राउत मौजूद है। आज यहाँ पे एक पत्र परिषद ली गई है। सर ये बताएं कि जिस प्रकार से ये जो पत्र परिषद ली गई है, ये लेने के पीछे का उद्देश्य क्या है?
बेसिकली कल डब्ल्यू एच ओ ने एक आंकड़े निकाले जिसमें कोरोना में जो मृत्यु हुए, ऐसे 47 लाख लोगों की मृत्यु हुई है, ऐसा आंकड़ा आया है। और इसके पहले केंद्र सरकार ने कुछ आंकड़े निकाले जिसमें चार लाख सड़सठ हज़ार लोगों की मृत्यु हुई है, ऐसे कुछ आंकड़े आए थे। तो हम, हमारी पहले मांग ये है कि मुझे एक बात बताइए, केंद्र सरकार के जो आंकड़े हैं वो सच है या डब्ल्यू एच ओ ने जो आंकड़े दिए वो सच है? हमें तो ऐसा लग रहा है हमारे नेता राहुल गांधी जी ने कुछ साल पहले जब केंद्र सरकार ने जब आंकड़े निकाले थे उसी समय बोला था कि ये चार लाख नहीं, ये चालीस लाख के आसपास लोगों की मृत्यु हुई है। हमारी मांग यही है कि ये जो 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 फैक्ट चेक है ये होना चाहिए, हमें सही आंकड़े आने चाहिए। जो लोग जो जिनकी इसमें मृत्यु हुई है उनको यहाँ पे सरकार ने मदद करनी चाहिए। जो फ्रंटलाइन वर्कर जिनकी इस कोरोना कार्य में मृत्यु हुई है और केंद्र सरकार ने 50 लाख देने का वादा जो किए है वो भी यहाँ पे पूरा होना चाहिए। इसके लिए हम आज यहाँ पे पत्रकार परिषद लेने आए हैं।
कुणाल जी, जाते जाते एक सवाल ये भी था कि यदि सरकार ने आपकी मांगों को दरकिनार कर दिया तो बाव-, उसके बावजूद आपकी, what will be your next strategy?
हम 12-13 तारीख से हम चाहेंगे पूरे महाराष्ट्र में जिलाधिकारी कार्यालय में हम घेरावा करें, हम जाके वहाँ पे हमारा निवेदन वहाँ पे दे और केंद्र सरकार रहे या राज्य सरकार को उस जिलाधिकारी कार्यालय से थ्रू हम लोग वहाँ पे कोशिश करें कि वो आंकड़े वहाँ पे मिले, आ, उनको उनको वो निवेदन दे के वो केंद्र सरकार या, आ, या राज्य सरकार को वो निवेदन हमारा दे। उसके बाद अगर वो नहीं मानते हैं तो हम रास्ते पे उतरने के लिए भी तैयार हैं। हम लोगों की पहले भी कोरोना के टाइम मदद करते थे, आज भी कोरोना के बाद भी हम खड़े हैं उनके साथ, हम उनके साथ खड़े रहेंगे। धन्यवाद।
बिल्कुल, तो आप थे कुणाल राउत। आप कुछ हमारे साथ वो कर्मचारी भाई बहन लोग हैं, उनसे भी जानना चाहेंगे। सर आप बताइए क्या चाहते हो आप,
सर मेरा नाम, मेरा मिसेस, मेरी मिसेस का नाम है उषा, मेरा नाम है शंकर। सर ने मेरा घर है। सर मेरी मिसेस कारपोरेशन में हेड मास्टरिन थे। सर उनको सर कोरोना ड्यूटी दिए। मिसेस ने बोला सर ये ड्यूटी बहुत खतरनाक है सर, हम ये ड्यूटी कैसे करें सर?
क्या कहना चाहते हो ये बताओ।
तो सर बोले नहीं, बोले आपको कारपोरेशन सेवा, सेवा करना पड़ेगा। बोले मेरी मिसेस सर कारपोरेशन कोरोना काल से शहीद, शहीद हुआ सर। भारत सरकार ने बोली कि जो भी कोरोना काल से शहीद होगा उनको पच-, 50 लाख का अनुदान दिया जाएगा। लेकिन अभी तक सर उनको कुछ भी नहीं मिला सर। हम सर यहाँ से झकोले खाते गए, ऐसा कुछ भी तक नहीं हुआ सर।
बिल्कुल, मतलब चाहे राज्य सरकार हो केंद्र सरकार, उन्होंने सिर्फ ढकोसलेबाजी किया है और इन लोगों को न्याय नहीं दिया है। कुछ पीड़ित महिला भी हमारे साथ में। ताई क्या कहना चाहोगे आप?
माझं नाव पौर्णिमा हुसन शेंडे. माझे मिस्टर दोन नव्याण्णवपासून nagpur महानगरपालिकामध्ये सर्व्हिस दिली आणि सर्व्हिस देत असताना त्यांची ह्या अचानक कोरोना काळामध्ये त्यांची मृत्यू झाली आणि ते मृत्यू द बारा तारखेलाच ते मरण पावले. बारा तारखेला, बारा तारखेला ते ड्युटीवर गेले आणि ड्युटीवरूनच त्यांना ते कोरोना पॉझिटिव्ह झाले. कोरोना पॉझिटिव्ह झाल्याच्यानंतर सतरा तारखेला त्यांची डेथ झाली. आता डेथ झाल्याच्यानंतर मला हेच म्हणायचं आहे nagpur महानगरपालिकेला की जेव्हा वीस वर्षापासून ड्युटी करत आहे त्या परिवारामध्ये एक व्यक्ती ड्युटी करून राहिला, त्याच्या पाठीमागे त्याचे दोन मुलं, पत्नी, आई वडील जे काही आहे ते त्यांचा परिवार आहे. आज पंधरा हजार अभी मैं यही चाह रही, चाह रही न-, ये नरेंद्र मोदी ने जो किया कि हम कोरोना पॉजिटिव में जो लोग मर गए उनके परिवार को 50 लाख रुपए हम देंगे, तो वो 50 लाख रुपए गए कहाँ? हम डेढ़ साल से इधर उधर घूम रहे और हमारी इतनी परेशानी है कि हमारी परेशानी हमको ही मालूम है क्या है, तो कोई हमारा सुन नहीं रहा। मगर ये तुम्हारे मा-, चैनल के माध्यम से मैं ने-, द-, नरेंद्र मोदी से जो बोलना चाहती हूँ कि तुमने जो 50 लाख रुपए का मुनाजा जो दिया हमारे को देने के लिए बोले, तो वो मुनाजा हमको होना।
बिल्कुल, तो जिस प्रकार से कमिटमेंट किया था केंद्र सरकार की ओर से कि 50 लाख का इन्हें मुआवजा दिया जाएगा, बावजूद उसको नहीं मिला। आज ये, ये ताई और ये जो दादा थे, इनके जैसे ऐसे सैकड़ों नहीं हजारों लोग कोरोना के उस कार्यकाल में काम करते करते लोगों की सेवाएं देते देते उनकी डेथ हो गई और उन्हें हाथ में कुछ भी नहीं लगा, कुछ भी नहीं लगा। और आज उनका परिवार पूरी तरह से तिल तिल मर रहा है, दाने दाने के लिए मर रहा है, खाने के लिए अनाज नहीं है, पहनने के लिए ढंग से कपड़े नहीं हैं। सरकार क्या लोकतंत्र में यही देखना चाहती है? और भी एक महिला हमारे साथ में, आप बताइए कि आप क्या कहना चाहती हो, किस प्रकार की घटना हुई थी, क्या बताइए।
मेरे पति ने क्या कर, मानेवाड़े घाट पर लाश जलाने का काम करते थे। वो अपने ऊपर कुछ भी ध्यान नहीं देते थे। कभी साहब का आर्डर रहता था कि इधर आओ, यह लाश गिराना है, ये, ये लाश जल, जलाना है, वो नहीं मुँह पर नहीं बच्चों को देखे और अपने नहीं क्या पूरा संतुलन खो, खो के पूरा नहीं क्या ये करके ड्युटीवर जात होते आणि लासा जा जारत होते. तिथं वीस वीस लासा यायचे, पन्नास तीस तीस लासा यायचे, त्या लासा जाराचे आणि रात्रीचे एक दोन तीनही वाजायचे. त्या लासा जारू जारू नाही का ते केव्हा संक्रमण झाले आणि जाता जाताच त्याची डेथ झाली. आणि आज माझ्या पाठीमागं दोन पोरं आहेत आणि एक बाबाजी आहेत. त्या बाबाजीला मी लोकांच्या घरचे भांडे घासून आपल्या परिवाराला प-, पालत आहो आणि एकही रुपया नरेंद्र मोदी म्हणत होते की नाही फ्रंट लाईनमध्ये नाही का कोरोना काम करा आणि सगळ्यांना पन्नास हजार रुपये, पन्नास लाख रुपये मिळेल आणि तेही काहीच मिळाले नाही. आणि क-, नाही दयानंद तिवारीने काही लक्ष दिलं नाही, कोणी काही नगरसेवकांनी लक्ष दिलं.
क्या नाम तुमचं?
ज्योती सुनील गजबे.
तो आप थी ज्योति गजबे, जिन्होंने बखूबी बेगा से बात करते हुए बताया कि किस तरह से ये वे हालात थे और इन लोगों को न्याय नहीं मिला है। आज भी ये लोग अपनी न्याय की प्रतीक्षा में दर दर भटक रहे हैं, कई पार्टियों के पास जा रहे हैं। राज्य सरकार हो या केंद्र सरकार हो, दोनों सरकार ने एक दूसरे को नि-, अच्छे से कोऑर्डिनेशन करना चाहिए। और ऐसे गरीब तबके के लोग जो आज पीड़ित है, जिनके घर के, अ, पतिदेव उनके पास नहीं है, जिनकी डेथ हो गई है, छोटे-छोटे बच्चे हैं घर के और परिवार के लोग हैं, जिनका पालन पोषण करना एक टेढ़ी खीर साबित हो रही है। देश को आज़ाद हुए 75 वर्ष का कार्यकाल हो रहा है, अमृत महोत्सव पूरे भारतवर्ष में मनाया जा रहा है, मगर क्या सही मायने में आज इस देश के नागरिक आज़ाद है? ये सवाल अब भी बना हुआ है। अब सरकार कितने जल्द से जल्द ऐसे पीड़ित लोगों को, ऐसे बेघर परिवार के लोगों को कब 50 लाख देंगी, ये तो समय बताएगा। मगर एक बात तो तय है कि कहते हैं कि दाने दाने पे लिखा है खाने वाले का नाम, न तो दाना है मगर खाने वाले बहुत है। सरकार जल्द से जल्द इनकी मदद करे, यही समय की मांग है। प्रेस क्लब से कैमरा पर्सन सुभाष बुटले के साथ संजय मीरे, BCN news, nagpur.
Music Studio.